मैं जिस शायर को आमंत्रित करना चाहता हूं, जिस व्यक्ति को आमंत्रित करना चाहता हूं, बड़ा मुश्किल काम है। मैं आज मुनव्वर राना साहब के पास बैठ के ये बात कह रहा था कि तीन साल में मैंने एक बात जानी, मैं जिन्हें बहुत बड़ा समझता था, जो बड़े लोग हैं, बड़े साहित्यकार, बड़े पत्रकार, बड़े बुद्धिजीवी, मैं समझता था ये अच्छे लोग हैं, हम कितने छोटे लोग हैं, रात को प्रोग्राम पढ़ के आते हैं, पैसे लेके घर चले जाते हैं, ना मुल्क की सोच रहे हैं ना आदमी की सोच रहे हैं। लेकिन जब मैं उनसे मिला और इन तीन सालों में मैंने आंदोलन के दौरान उन्हें देखा, तो मुझे अपने गुरु डॉक्टर कुंवर बेचैन का ये शेर बारहा याद आया, और आपको भी याद आया होगा, बहुत सारे चेहरे आप पे याद आए, तो आप भी अपनी तालियों से बताना कि मैं कई बड़े लोगों की नीचाई से वाकिफ हूं, मैं कई बड़े लोगों की नीचाई से वाकिफ हूं। बहुत मुश्किल है दुनिया में बड़े होकर बड़ा होना, बहुत मुश्किल है दुनिया में बड़े होकर बड़ा होना। लेकिन हमारी इस नौ उम्र शायरी में एक नौजवान शायर ऐसा है जो बड़ा शायर और बड़ा इंसान होने की पूरी पूरी शिद्दत के साथ कोशिश कर रहा है। वो एक बेहतर इंसान है या बेहतर शायर, ये उसको जानने वाले अक्सर इस बात में तय नहीं कर पाते। मेरे बहुत अजीज दोस्त और आप सबके बेहद पसंदीदा शायर लखनऊ से मैं Tariq Qamar साहब को आमंत्रित करता हूं। एक बार जोरदार तालियां बजाकर आप Tariq Qamar साहब का स्वागत करिएगा। Tariq Qamar साहब।
मुअज़्ज़िज़ सामीन, बहुत खूबसूरत माहौल। मेरी हैसियत अब इस मुशायरे में एक मेज़बान की सी है। ज़ाहिर है कि गुज़िश्ता कई साल से मुसलसल मेरा यहाँ पर सफ़र है। कोशिश करता हूँ कि चंद शेर मैं आपकी खिदमत में पेश कर दूँ, उसके बाद एक नज़्म मुख्तसर सी पेश करूँगा। जनाब सदर की इजाज़त से चंद शेर पेश करता हूँ, मुलाहिज़ा फरमाइए। अर्ज़ करता हूँ कि एक तस्वीर जलानी है अभी,
एक तस्वीर
एक तस्वीर
जलानी है अभी,
जलानी है अभी, एक तस्वीर जलानी है अभी, हाँ मगर आंख में पानी है अभी।
वाह, एक तस्वीर जलानी, हाँ
एक तस्वीर जलानी है अभी, हाँ मगर आंख में पानी है अभी। सियासत और अदब का बहुत गहरा ताल्लुक़ है। आज दोपहर मोहतरम डॉक्टर कुमारविश्वास साहब से गुफ्तगू हो रही थी, तो उन्होंने कहा था कि शायरी जो है वो सिर्फ इशारों, अलामतों और किनायों का नाम है और बग़ैर किसी का नाम लिए भी गुजरात तक पहुंचा जा सकता है। मैं उन्हीं के हवाले से एक शेर आपकी खिदमत में पेश करूंगा और मुझे उम्मीद है कि आप माहौल फराहम करेंगे कि एक तस्वीर
जलानी है अभी,
जलानी है अभी, एक तस्वीर जलानी है अभी, हाँ मगर आंख में पानी है अभी, हाँ मगर आंख में पानी है अभी। और उसने जब हाथ मिलाया तो लगा,
उसने जब हाथ मिलाया तो लगा,
उसने जब हाथ मिलाया तो लगा, दिल में एक फांस पुरानी है भी।
वाह।
उसने जब हाथ मिलाया तो लगा, दिल में एक फांस पुरानी है भी। और ए हवा ऐसी भी उजलत क्या है,
वाह।
ए हवा ऐसी भी जल्दी क्या है, ए हवा ऐसी भी उजलत क्या है। मुलाहिज़ा फरमाएंगे, देखिए बहुत बाज़ौक़ सामईन हैं और कोई भी अच्छा शेर ज़ाय नहीं जाता है dubai में। मुलाहिज़ा फरमाएंगे कि ए हवा ऐसी भी उजलत क्या है, ए हवा ऐसी भी उजलत क्या है, क्या कहीं आग लगानी है भी।
वाह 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 वाह, अरे भाई वाह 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 वाह, ए वाह, ऐसी भी उजरत क्या है,
ए हवा ऐसी भी उजलत क्या है, क्या कहीं आग लगानी है भी।
लगानी है अभी।
बहुत नवाजिश। मोहतरम उर्फी साहब का हुक्म था, रेहान भाई, आफ्ताब भाई, फरहान भाई और शादिया बहन हमेशा हमें अपनी दुआओं में भी याद रखते हैं और ये हमें मौका भी फराहम करते हैं कि यहाँ पर आके चंद शेर हम पेश कर दें। एक नज़्म तक पहुँचूंगा, उससे पहले सिर्फ तीन। अगर सबसे बड़ा हो जाएगा क्या हमारी प्यास का कर्जा अदा हो जाएगा।
क्या हमारी,
और देखिए ख़ास तौर से शेर मुलाहिज़ा फरमाएंगे कि खाक जब हद से बढ़ेगी खाक में मिल जाएगी।
हम्म वाह।
खाक जब हद से बढ़ेगी, खाक जब हद से बढ़ेगी खाक में मिल जाएगी। आदमी है, आदमी कैसे खुदा हो जाएगा।
वाह, बहुत अच्छे।
खाक जब हद से बढ़ेगी खाक में मिल जाएगी। आदमी है, आदमी कैसे खुदा हो जाएगा। और ये जो दरिया काटता है गांव के सब रास्ते,
ये जो दरिया काटता है गांव के सब रास्ते,
ये जो दरिया काटता है गांव के सब रास्ते, ये जो दरिया काटता है गांव के सब रास्ते, शहर पहुंचेगा तो खुद ही रास्ता हो जाएगा।
वाह।
ये जो दरिया काटता है गांव के सब रास्ते, शहर पहुंचेगा तो खुद ही रास्ता हो जाएगा। और इन चाहतों का कोई नतीजा नहीं तो क्या,
वाह।
इन चाहतों का कोई नतीजा नहीं तो क्या, इन चाहतों का कोई नतीजा नहीं तो क्या। डॉक्टर कुमार विश्वास की विश्वास साहब की नजर करते हुए मुलाहिज़ा करिएगा, अब शायद शेर का मानी और मफहूम खुल जाए।
इनायत भाई,
इन चाहतों का कोई नतीजा नहीं तो क्या, हम तो उसी के हैं वो हमारा नहीं तो क्या।
वाह, बहुत अच्छे।
इन चाहतों का कोई नतीजा नहीं तो क्या,
कोई नतीजा नहीं तो हम तो उसी के हैं,
हम तो उसी के हैं वो हमारा नहीं तो क्या। और देखिए एक शेर फिर मैं पेश करता हूं कि हम तो उसी के हैं वो हमारा नहीं तो क्या, हर आंख जानती है कि सूरज रहा हूं मैं।
वाह, हर आंख जानती है कि सूरज रहा हूं मैं।
इन चाहतों का कोई नतीजा नहीं तो क्या, हम तो उसी के हैं वो हमारा नहीं तो क्या। हर आंख हर आंख जानती है कि सूरज रहा हूं मैं, अब मेरे आंसुओं में उजाला नहीं तो क्या।
वाह,
हर आंख जानती है कि सूरज रहा हूं मैं,
अब मेरे आंसुओं में उजाला नहीं तो क्या।
अब मेरे आंसुओं में उजाला नहीं तो क्या। और एक नज्म के लिए मुझे हुक्म था, मैं पेश किए देता हूँ, उसके बाद अपने नशिस्त लेता हूँ, मुलाहिज़ा फरमाइएगा।
जी भाई।
नज्म का उन्वान है राम तेरी गंगा मैली। मुलाहिज़ा करिएगा कि एहसास है, उसकी तलाफ़ी आप लोगों के पास है, मैं पेश करता हूँ। कभी कभी मैं ये सोचता हूँ, कभी कभी मैं ये सोचता हूँ कि तेरे पानी को लेके चुल्लू में अपनी आंखों से मैं लगा लूँ।
आह, क्या बात है, वाह।
कभी कभी मैं ये सोचता हूँ कि तेरी कभी कभी मैं ये सोचता हूँ कि तेरे पानी को लेके चुल्लू में अपनी आंखों से मैं लगा लूँ, जब अपनी आंखों को साफ कर लूँ तो फिर मैं तेरा तवाफ़ कर लूँ।
आह,
कभी कभी मैं ये सोचता हूँ कि तेरे पानी को लेके चुल्लू में अपनी आंखों से मैं लगा लूँ, जब अपनी आंखों को साफ कर लूँ तो फिर मैं तेरा तवाफ़ कर लूँ। कभी कभी मैं ये चाहता हूँ कि तेरे साहिल पे बैठकर ही वज़ू करूँ मैं।
आह, वाह वाह वाह।
कभी कभी मैं ये चाहता हूँ कि तेरे साहिल पे बैठकर ही वज़ू करूँ मैं, नमाज पढ़ लूँ कि सर झुकाऊँ, खुदा से फिर ये दुआएं मांगूँ, तेरा तकद्दुस, तेरा तमव्वुज, तेरी रवानी रहे सलामत, ये बहता पानी रहे सलामत, ये बहता पानी रहे सलामत।
आह, पानी रहे सलामत। आमीन।
कभी कभी मैं ये चाहता हूँ कि तेरे साहिल पे बैठकर ही वज़ू करूँ मैं, नमाज पढ़ लूँ कि सर झुकाऊं, खुदा से फिर ये दुआएं मांगूं, तेरा तकद्दुस, तेरा तमव्वुज, तेरी रवानी रहे सलामत, ये बहता पानी रहे सलामत।
नहीं रहे सलामत।
मगर हकीकत तो यह है गंगा, मगर हकीकत तो यह है गंगा, मैं कैसे आंखों को साफ कर लूं, मैं कैसे तेरा तवाफ कर लूं, करूं तो कैसे वजू करूं मैं। ये जानता हूं, मैं मानता हूं, तेरे मुकद्दस लिबास को तो मैं पहले ही चाक कर चुका हूं कि अपने सारे गुनाह धोकर मैं तुझको नापाक कर चुका हूं।
आह, वाह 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 वाह, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे भाई साहब, वाह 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 तारिक भाई वाह।
मगर हकीकत तो यह है गंगा, मैं कैसे आंखों को साफ कर लूं, मैं कैसे तेरा तवाफ कर लूं। ये जानता हूँ, मैं मानता हूँ, तेरे मुक़द्दस लिबास को तो मैं पहले ही चाक कर चुका हूँ कि अपने सारे गुनाह धोकर मैं तुझको नापाक कर चुका हूँ, मैं तुझको नापाक कर चुका हूँ। और बस एक मतलब दो शेर कि नज़र नज़र से मिलाकर कलाम कराया, नज़र नज़र से मिलाकर
सलाम कराया,
कलाम कराया, नज़र नज़र से मिलाकर कलाम कराया, गुलाम शाह की नींदें हराम कराया।
वाह।
नज़र नज़र से मिलाकर कलाम कराया, गुलाम शाह की नींदें हराम कराया। और ये किसकी प्यास के छींटे पड़े हैं पानी पर,
हम्म।
ये किसकी प्यास के छींटे पड़े हैं पानी पर, ये किसकी प्यास के छींटे पड़े हैं पानी पर, ये कौन जब्र का किस्सा तमाम कराया।
वाह वाह वाह।
ये किसकी प्यास के छींटे पड़े हैं पानी पर, ये कौन जब्र का किस्सा तमाम कराया। तो कलाम कैसे किसी और से करूं तारीख, कलाम कैसे किसी और से करूं तारीख, मैं अपने लफ्ज तो सब उसके नाम कराया।
वाह। बहुत अच्छे, वाह वाह वाह। एक बार जोरदार तालियां डॉक्टर Tariq Qamar साहब के लिए।